हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Aapki Apni Rasoi में। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ मुंबई की फेमस चने चाट की recipe. फ्रेंड्स, ये recipe बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के recipe को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। तो chana chaat बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे kala chana चाहिए। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी काले चने को ओवरनाइट सोक करके ले लिया है। यहाँ पे इसको हम एक कुकर में डालेंगे और उसमें पानी ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे फ्लेवर के लिए दो तेज़पत्ता डालेंगे और दो छोटी वाली इलायची डालेंगे। अगर आपके पास बड़ी वाली इलायची हो तो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और हाँ, इलायची को खोल करके डालें। यहाँ पे यहाँ पे हमें नमक नहीं ऐड करना है, सिर्फ तेज़पत्ता और इलायची डाल करके कुकर का ढक्कन लगाएंगे और तीन से चार सीटी आने तक इसको पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार सीटी लग चुकी है। इसके बाद मैंने कुकर को उतार लिया है। इसके ढक्कन खोलेंगे और यहाँ पे हम चेक कर लेंगे चना हमारा बॉईल हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर चना जो है अच्छे से मैश्ड हो जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा चना जो है अच्छे से बॉइल्ड हो चुका है। अब हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर अब हम एक कटोरी लेंगे और इसमें वन टीस्पून kashmiri lal mirch powder ऐड करेंगे और टू टीस्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद हम यहाँ पे जो रेगुलर यूज़ करते हैं सब्जी में वो मसाला वन टीस्पून यहाँ पे ऐड करेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे हाफ टी स्पून garam mshala powder ऐड करेंगे और यहाँ पे एकदम गर्म पानी इसमें ऐड करना है, जिससे कि ये चटनी की तरह बन जाएगा। ये मसाले जो हैं अच्छे से फूल जाएंगे और ये अच्छी सी चटनी बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा मसाला जो है बन करके रेडी हो चुका है। अब हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें तीन से चार बड़े चम्मच oil ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड oil यूज किया है, आप चाहें तो कोई सा भी oil का यूज़ कर सकते हैं जो आप खाते हो। इसके बाद हम यहाँ पे हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। यहाँ पे जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाए, इसके बाद हम यहाँ पे ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। इसको हम अच्छे से तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे वन पिंच हींग ऐड करेंगे। हींग का टेस्ट जो है बहुत ही बढ़िया आता है इसमें, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे जो मसाले की चटनी बना करके रखे हुए थे वो यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे और लो फ्लेम पे इसको भुनने देंगे दो से तीन मिनट के लिए। बीच बीच में चलाते रहेंगे यहाँ पे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मसाला जो है अच्छे से पकना शुरू हो गया है। इसके ऊपर से oil रिलीज होने लगी है। तो यहाँ पे हमें फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, नहीं तो मसाले जो है जल जाएंगे। यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे जो चने बॉईल करके रखे थे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे। हाँ, एक ज़रूरी पॉइंट, मैंने चने को चने वाले बॉइल्ड पानी से बाहर नहीं निकाला था, डायरेक्ट कुकर में से मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आप उसको बाहर रखेंगे, चने वाले पानी हटा देंगे तो आपके चने जो है टाइट हो जाएंगे, उसके छिलके हार्ड हो जाते हैं। तो आप कुकर में से चने को निकालें नहीं, जब उसको पकाना हो तभी उसमें से बाहर करें। तो यहाँ पर मैंने सारे चने को इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी भी आया है, तो इतना पानी रहेगा तो हमारा नमक जो है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा, सारा सोख लेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चने को मसाले के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे वन teaspoon chaat masala powder add करेंगे, जिससे चाट का स्वाद जो है और दुगना बढ़ जाएगा। इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे इसको ढक करके दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। इसके बाद हम लीड हटा करके फिर से चेक करेंगे। तो यहाँ पे अभी चने में थोड़ा बहुत पानी है तो इसको सुखा देना है। तो इसको हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेना है। इसको हम अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे और फिर से ढक करके दो से तीन मिनट के लिए और पकने देंगे। तो यहाँ पर ढके हुए दो से तीन मिनट तक हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें पानी जो है बिल्कुल नहीं है, सूख चुका है सारा पानी। तो यहाँ पर हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चने में मसाले जो हैं कितने बढ़िया से लगे हुए हैं। फ्रेंड्स, ये recipe बहुत ही टेस्टी होने वाली है, तो इस recipe को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हम सबसे पहले दो प्याज लेंगे यहाँ पे, और इसके बाद आधा नींबू लेंगे और चार हरी मिर्च, एक टमाटर, एक खीरा और धनिया की पत्ती। आप मिर्च की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो जितना तीखा। तो यहाँ पे हम प्याज को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और टमाटर को भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है एंड खीरे को भी अच्छे से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे इन सारी चीज़ों को।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज जो है कट करके रेडी हो चुका है। इसके बाद हम खीरे को काट लेते हैं। खीरे को भी छोटे छोटे पीसेस में ही कट करना है। आप चाहें तो इसका छिलका हटा भी सकते हैं, लेकिन छिलके के साथ ये बहुत ज़्यादा क्रंची लगता है। मैंने Ingredients list डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने टमाटर और धनिया की पत्ती, मिर्च सब कुछ कट करके रेडी कर लिया है। तो अब हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हम चने को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा चना लिया हुआ है, आधे को हम बाद में मिक्स करेंगे। और हाँ, चने जब थोड़े से ठंडे हो जाए तब यहाँ पे इसमें वेजेस जो है ऐड करना है, नहीं तो इसकी क्रंचीपन ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने प्याज डाल दिया, खीरा डाल दिया, इसके बाद मैंने यहाँ पे टमाटर भी डाल दिया है। इसके बाद हम धनिया की पत्ती और हरी मिर्च डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसमें सब कुछ डाल दिया है, नींबू वो भी नहीं ऐड किया है मैंने इसमें, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप कौन सी कंट्री से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ताकि मुझे भी पता चले मेरी वीडियोस कहाँ कहाँ तक पहुँचती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे नींबू का रस इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी very tasty and super delicious chana chaat बन करके रेडी हो चुका है। आज की रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में।